आज 10 ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ जो कि pregnancy में सुबह उठते ही आपको लेना चाहिए। सुबह उठते ही लेने का क्या लॉजिक है, इसको हम वीडियो में समझेंगे। नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube mom channel में। आशा करती हूँ आप सभी खुश हैं, हमसे जुड़ी हुई हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है और अपनी pregnancy को खूब एंजॉय कर रही हैं। YouTube mom channel के बाकी वीडियोस को भी आप ज़रूर देखें जो कि pregnancy केयर की हर छोटी से छोटी प्रॉब्लम्स को भी आपको अच्छे से समझाती हैं और उसका समाधान आपको देती हैं। जब आप रात भर की नींद के बाद सुबह सोकर उठती हैं तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिले ताकि बॉडी का मेटाबॉलिज्म एक किक स्टार्ट पाए और दिनचर्या शुरू हो सके। लेकिन महिलाओं के लिए ये चीज़ इतनी आसान नहीं होती। सुबह उठते ही आपको फैमिली के लिए भी Breakfast प्रिपेयर करना है, चॉपिंग, प्रिपरेशन आदि बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। अगर आप पहले से ही एक बच्चे की माँ हैं तो जिम्मेदारियां और भी ज़्यादा होंगी आपके साथ में। ऐसे में सुबह उठते ही जो आपके शरीर की और pregnancy में जो गर्भ में पल रहे शिशु की डिमांड्स हैं, सुबह की कैलोरी नीड्स हैं, उसको कैसे फुलफिल करें। अगर सुबह उठते ही आप कुछ नहीं लेती हैं, बिल्कुल ऐसे ही रैंडमली खाली पेट अपना काम करने लग जाती हैं, तो आप की pregnancy हेल्दी होना बहुत मुश्किल है। ऐसे में खून की कमी, कमज़ोरी, थकान, चक्कर और बच्चे में भी परेशानियां आती हैं। तो ये 10 जो फूड के आइडियाज़ हैं आपकी बहुत मदद करने वाले हैं और आशा करती हूँ आप इन्हें फॉलो कर रही होंगी। अगर नहीं कर रही हैं तो इनसे आपको बहुत मदद मिलेगी। आज से आप इन्हें फॉलो करना शुरू करें। तो जैसे ही आप सो के उठती हैं, आधे घंटे में 30 से 40 मिनट के अंदर आपको इनमें से कोई भी एक चीज़ हर दिन खानी है, हर सुबह खानी है, जिससे कि गर्भस्थ शिशु मजबूत हो, तंदुरुस्त हो और आप भी बिल्कुल एनर्जेटिक रहें। एक मुट्ठी किशमिश, किशमिश आप भिगोकर रख सकती हैं और भिगोई हुई किशमिश या मुनक्के का सेवन कर सकते हैं। लेकिन अगर कभी आप भिगोना भूल गए तो उस दिन आप ड्राई किशमिश या मुनक्के का भी सेवन कर सकती हैं। अगर कभी-कभार ऐसा होता है तो इसमें कोई परेशानी नहीं है, इससे कोई भी हीट आपको नहीं होगी। एक कप या एक ग्लास दूध, उठते ही आप एक कप या एक ग्लास दूध ले सकती हैं। ये बहुत झटपट लिया जा सकता है और सुबह-सुबह आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी देगा। कई बार कुछ भी गर्म करने का, कुछ भी सर्व करने का टाइम नहीं होता, तो बस फ्रूट बास्केट में से आपने एक बनाना उठाया और उसको खा लिया। तो बनाना कार्बोहाइड्रेट से भरपूर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स एक होल फूड की कैटेगरी में आता है, एक सुपर फूड है pregnancy के लिए, तो आपको पर्याप्त एनर्जी देगा एक या दो बनाना। मौसम अगर अच्छा है, गर्मी का मौसम है, तो आप एक कोकोनट वाटर उठते ही ज़रूर पिए। इससे रात भर में जो मेटाबॉलिज्म हुआ है उसके बाद बॉडी को वाटर और कार्बोहाइड्रेट की जो नीड होती है, जो हाइड्रेशन चाहिए, वो हाइड्रेशन आपको मिलता है।
और आपको बहुत अच्छी एनर्जी मिलती है। जिनका वज़न कम है या फिर बच्चे का वज़न कम है, जिनको वेट मैनेज करना है, वो रात को चार आलमंड, दो अखरोट, दो फिग, कुछ किशमिश भिगो सकते हैं और सुबह उठकर आलमंड्स को पील ऑफ करके और ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा कंज्यूम करें। जितने ड्राई फ्रूट्स आप एक बार में खा सकती हैं उतने खाएं, उनको बचे हुए ड्राई फ्रूट्स को आप बाद के लिए भी रख सकती हैं। तो सुबह उठकर भिगोए हुए ड्राई फ्रूट्स को खाना एक बहुत ही अमेजिंग आइडिया है। Pregnancy में अगर हम लड्डू की बात ना करें तो ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि लड्डू न्यूट्रिशन में बहुत रिच होते हैं। तो रागी का आटा और गुड़ के लड्डू, जिसमें अगर आप चाहें तो कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, आप बना के स्टोर कर लें और सुबह उठने पर एक रागी का लड्डू आप ज़रूर खाएं। इससे आपको बहुत अच्छी एनर्जी मिलेगी और ragi ke laddu से खून की कमी नहीं होती। कई बार आपको कुछ भी मीठा खाने का मन नहीं करता, Pregnancy में ऐसा हो सकता है, तो ऐसे में कुछ नमकीन के ऑप्शन के तौर पर आप काजू को रोस्ट करके रख सकती हैं। रोस्टेड काजू पर थोड़ा सा काला नमक आप ज़रूर लगाएं, काले मिर्च लगा सकते हैं और एक मुट्ठी आप रोस्टेड काजू का सेवन कर सकती हैं। काजू में भरपूर प्रोटीन और कैल्शियम पाया जाता है जो बच्चे के विकास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एप्पल खाना Pregnancy में आपको बिल्कुल नहीं भूलना है, तो एप्पल को भी मॉर्निंग में उठते ही आप खाली पेट कंज्यूम कर सकती हैं। इसमें ढेर सारा फाइबर होता है जो डाइजेशन को बहुत अच्छा रखता है और आपकी एपेटाइट को भी सही रखता है। सुबह उठते ही सबसे बड़ी ज़रूरत होती है पानी। हाइड्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो ऐसे में कुछ ऐसा खाया जाए जो आपको हाइड्रेट भी करे और आपका पेट भी भर दे। ऐसे में सत्तू का ड्रिंक आप पी सकती हैं, चने का सत्तू। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है चने के सत्तू का, आप चने का सत्तू रखें घर में स्टोर करके, फ्रिज में स्टोर करेंगे तो ज़्यादा दिन तक टिका रहेगा, ख़राब नहीं होगा। दो चम्मच या तीन चम्मच सत्तू लेकर नमक या शक्कर आपकी चॉइस है, आप ऐड कर सकते हैं। भुना जीरा उसके अंदर ऐड कर सकते हैं, थोड़ा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज खाली नमक मिलाकर भी आप इस ड्रिंक को ले सकते हैं। ये कब्ज, एसिडिटी सबको कंट्रोल करता है और एनर्जी भरपूर देता है। एक बॉयल्ड एग या फिर ऑमलेट भी आप सुबह खाली पेट ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें सुबह उठते ही ब्रेड, चाय, बिस्किट, मैगी, मिठाई या सलाद, कच्ची चीज़ें, इनका सेवन ना करें, ये आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। Thanks for watching.